आप सभी को मेरा प्रणाम। आज गुरु पूर्णिमा के बारे में जानेंगे। गुरु पूर्णिमा के शुभ अवसर पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। गुरु पूर्णिमा महोत्सव संपूर्ण भारत में आस्था भाव से मनाया जाता है। भारत में गुरु शिष्य परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। गुरु का स्थान सबसे सर्वोच्च है। गुरु का अर्थ है ज्ञान का उजाला देने वाले हैं। हर व्यक्ति के उन्नति के लिए, आत्मज्ञान प्राप्ति के लिए, जीवन का सर्वांगीण विकास के लिए गुरु अनेक प्रकार के शिक्षा, दीक्षा, संस्कार प्रदान करता है। गुरु का कृपाशीर्वाद से सभी प्रकार के बंधनों से मुक्त होते हैं। इसी कारण अपने अपने गुरुओं को पूजनीय मानकर गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः कहा जाता है। ईश्वर के दर्शन के लिए, तत्वज्ञान को समझने के लिए, ब्रह्मज्ञान प्राप्ति करने के लिए गुरु की भूमिका महत्वपूर्ण है। प्राचीन भारत के आदि गुरु वेदव्यास जी है। इन्होंने समस्त मानव कुल उद्धार के लिए चारों वेदों को विभाजन करके ज्ञान, भक्ति, उपासन, संगीत, कला की आदि शिक्षा दी। हिंदू धर्म में शंकर, बुद्ध, बसव, महावीर, गुरु नानक आदि गुरु को गुरु माना जाता है। पवित्र गुरु पूर्णिमा के शुभ अवसर पर अपने अपने गुरु के सानिध्य में जाकर समर्पण भाव से जप, तप, सेवा करके गुरु का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। कर्नाटक के विजापुर जिले में वेदांत केसरी श्री मल्लिकार्जुन महास्वामी जी अनेक शहरों और गांवों में वेदोपनिषत्तु, रामायण, महाभारत, संस्कृत भाषा, भगवद्गीता, सिद्धांत शिखामणि, वचन साहित्य, शरण साहित्य, दास साहित्य, अभंग आदि साहित्य को आध्यात्मिक प्रवचन और सत्संग के द्वारा भक्तों को ज्ञान प्रदान किया। और कोटि जपयज्ञ, बाल विकास केंद्र, वृक्षारोपण, व्यसनमुक्त केंद्र, सरल विवाह, आदर्श ग्राम, देसी कृषि, ग्रामीण कला, गुरुकुल की शिक्षा भक्तों को उत्तम संस्कार अपने जीवन पर्यंत करते रहे। इसी कारण गुरु पूर्णिमा के शुभ अवसर पर गुरु स्मरणोत्सव के रूप में मनाया जाता है। वहाँ पर ब्रह्म मुहूर्त में कोटि जपयज्ञ, गुरु पूजा, आध्यात्मिक प्रवचन, महाप्रसाद का आयोजन किया जाता है। इस कार्यक्रम को लाखों भक्त लोग, अनेक संत, महंत, महापुरुष, गणमान्य लोग मिलकर करते हैं। इस पावन पर्व पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।